2025 में लहसुन का भाव क्या रहेगा? क्या लहसुन में आएगी जोरदार तूफानी तेजी? किसान साथियों, इस साल लगभग सभी किसान भाई बढ़ चढ़कर लहसुन लगा रहे हैं। क्या 2025 में भी लहसुन के भाव में अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल सकती है या बाज़ारों में गिरावट आ सकती है? इस वीडियो में हम बात करेंगे 2025 में लहसुन के भाव के बारे में, आंकड़े क्या कहते हैं, बाजार कैसा रह सकता है, किसानों ने कितना लहसुन लगाया है, बुवाई का कितना आंकड़ा है, उत्पादन कैसा रह सकता है और भाव क्या मिल सकता है। किसान भाइयों, अगर आप भी लहसुन की खेती करते हैं, लहसुन लगा रहे हैं, लहसुन के भाव से जुड़ी हुई जानकारी चाहते हैं तो तीन से चार मिनट का वीडियो होगा, वीडियो को पूरा देखिएगा, इसमें पूरी जानकारी मिलेगी। वीडियो अगर पसंद आता हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अभी के समय पर लहसुन का भाव काफ़ी अच्छा चल रहा है, जिसके चलते किसानों को अनुमान है यह भाव अगले साल भी रहेगा या दस बारह हज़ार तो हमारा लहसुन बिक ही जाएगा, जिस कारण किसान भाई लहसुन की बुवाई ज़्यादा कर रहे हैं। ऊटी लहसुन की बुवाई सबसे ज़्यादा हो रही है क्योंकि ऊटी लहसुन का उत्पादन 25 कुंटल प्रति बीघा तक निकल जाता है। ऐसे में किसान भाई अगर दस हज़ार भी अपने लहसुन को बेच लेते हैं तो भी दो से ढाई लाख रुपए प्रति बीघा के हिसाब से किसानों को मुनाफा मिल जाता है, जिस कारण बढ़ चढ़कर ऊटी लहसुन की बुवाई देखने को मिल रही है। हालांकि देसी लहसुन की बुवाई का अभी समय नहीं है, लेकिन बहुत से किसान भाई देसी लहसुन की बुवाई भी कर रहे हैं। इस साल लहसुन के बुवाई के रकबे में काफ़ी ज़्यादा बढ़ोतरी हो रही है, लेकिन कुछ नए किसान भी इस साल लहसुन लगा रहे हैं। लेकिन लहसुन सभी किसान ज़रूर लगा रहे हैं, लेकिन बीज महंगा होने के कारण हर एक किसान भाई ज़्यादा क्षेत्रफल पर लहसुन की बुवाई नहीं कर पा रहा है। यानी कि इस साल लहसुन का रकबा ज़रूर बढ़ रहा है, लेकिन एकदम से रकबा नहीं बढ़ रहा है। रकबे में धीरे धीरे बढ़ोतरी हो रही है क्योंकि बीज काफ़ी महंगा है, किसानों की लागत बहुत ज़्यादा आ रही है। ऐसे में नए किसान लहसुन की खेती कर रहे हैं, लेकिन धीरे धीरे लहसुन की जो बुवाई का रकबा है उसका क्षेत्रफल ज़्यादा देखने को मिल रहा है। यानी कि बुवाई का रकबा बढ़ चुका है। उत्पादन के बारे में बात करें तो किसान भाइयों, अगर उत्पादन बढ़िया होता है तो मंडियों में 2025 में लहसुन की आवकें जनवरी फरवरी महीने से ही शुरू हो जाएगी, जो आगे चलकर बम्पर आवकों में बदल सकती है। यानी कि जितनी बुवाई इस साल हो रही है, अगर उत्पादन उतना ही निकलता है तो मंडियों में गचागच लहसुन की आवक देखने को मिलेगी। ऐसे में लहसुन के भाव में गिरावट आना प्रारंभ हो सकती है। लेकिन सबसे पहले ये जानना होगा कि 2025, जैसे कि 2024 अभी चल रहा है, 2025 के जनवरी फरवरी महीने में लहसुन की थोड़ी थोड़ी आवक मंडी में आती है, उस समय पर लहसुन का बाज़ार क्या रहता है, धीरे धीरे गिरावट आएगी तो किसानों को फ़ायदा है, क्योंकि किसान भाई अपने लहसुन को अगर गीला मंडी में बेचेंगे तो पंद्रह बीस हज़ार अगर लहसुन बिक जाए तो किसानों को मुनाफा मिल सकता है। किसान भाइयों 2025 में उत्पादन अगर बढ़िया मिलता है तो लहसुन का भाव जो अभी चल रहा है, यह भाव किसानों को 2025 में नहीं मिलने वाला है। हालांकि लहसुन का बाज़ार अगर ठीक ठाक किसानों को मिलता है तो किसानों को मुनाफा मिल जाएगा, लेकिन उम्मीद के मुताबिक 2025 में लहसुन के भाव में उतनी ज़्यादा तेज़ी किसानों को नहीं मिलने वाली है। इसलिए जल्दबाजी में लहसुन की ज़्यादा बुवाई ना करें। कोई भी निर्णय अपने विवेक से ले, सोच समझकर अपने बजट के अनुसार लहसुन की बुवाई करें। कमेंट करके ज़रूर बताइए जानकारी कैसी लगी। कोई भी निर्णय अपने विवेक से ले। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।